योहीं गाउं आया था तो अचानक से प्लैन बना की NB Waterfall जाया जाए NB Waterfall मेरे घर से सामने वाली पहाड़ी पर है तो उतना भी दोर नहीं है बाइरोड अगर हम जाएं तो लगबग 8-10 किलोमेटर पड़ता है तो चलिए फिर आज आपको दोबारा NB Waterfall घुमाते हैं नमस्कार विवर्स वेलकम बेक टू के GSP Vlogs आई होप आप सब के चहरे पर एक प्यार इसी स्माइल होगी तो आज हम दोबारा जाने वाले हैं NB Waterfall पहले मैंने आपको इसके बारे में पूर इंफॉर्मेशन दे दी है तो इस वीडियो में हम डारेक्ट आपको जर्नी एंजॉय करवाएंगे बाकी इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है उस वीडियो को जरूर चकाउट कर लीजिएगा तो अभी मेरे साथ चल रहे हैं मेरे भाई लोग और ये नजारे हैं लोहर घाट से चैनागर तक के रोड के तो फिलहाल हम पहुंच चुके हैं जैनागर जैनागर एक सेंटर पॉइंट है अगर आप कुनिहार अरकी या शिमला जैसी जगहों से आते हैं तो बस यहां से बिलास्पूर वाले रोड में आगे निकल लीजिएगा और यहां से भी आपको खुबसुरत से नजारे देखने को मिल जाते हैं मुझा च तर आपका झा hell आपका झाल हो आपका झाल ये खुबसूरत सी रोड ट्रिप थी एन्बी वाटर फॉल के लिए फिलहाल हम पहुंच चुके हैं में गेट के पास और इसके उपर हम गाड़ी नहीं लेका जाएंगे गाड़ी लेकर जाने में रिस्क है और पैदल चलने में मज़ा तो चलिए फिर पैदल ही चला जाए चारों तरफ पानी की आवाजें और ये है घराट जहां पर पानी की मदद से गेहूं का आटा बनाया जाता है नजारे तो बड़े खुबसूरत दिख रहे हैं बस चड़ाई थोड़ी ज़्यादा है फिर चारों तरफ के पानी की आवाजें कानों को सुकून बहुत दे रही है तो अभी हम पहुंच चुके हैं मंदिर के पास और पहले जाकर सनान किया जाए एंबी वाटर फॉर्म में उसके बाद मंदिर आएंगे फॉर्म में बाद और ये है आपके सामने खुबसूरत सा NB Waterfall अब मैं कुछ नहीं बोलूँगा बस नजारे एंजॉय कीजिए अब मैं कुछ नहीं कीजिए गच्छी बोलूँगा बस नहीं बोलूँगा बस नहीं कीजिए लादा ऐसे एंजरत सानी तो सनान करने के उप्रान्थम मंदिर में जा रहे हैं दर्शन करने जहां पर शुब भगवान का मंदिर है और निकु बाबा का मंदिर है ऐसा माना जाता है कि ये जो पत्थर है एंबी वाटर फॉल का इस पर निकु बाबा अपना घोड़ा लेकर चड़ गए थे और घोड़े के नाल के निशान आज भी इस पत्थर पर देखने क को मिल जाते हैं खेर पानी बहुत जादा था तो हम आपको कुछ नहीं दिखा सके तो ये है खुबसूरत सा मंदिर और इसके अंदर है गुफा निकु बाबा जी की गुफा में तो रोंगटे खड़े कर देने वाला एक्सपेरियंस था क्योंकि यहां पर आपको ऐसे ऐसे देखने को मिल जाते हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे और इनसे लगतार पानी जैसा निकल रहा है खैर मंदिर में शिब भगवान के दर्शन करके बहुत सुकून मिला एन्बी वाटर फॉल की स्टोरी भी हम आपको जरूर सुनाएंगे उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए मिलते हैं बहुत चलत किसी नई वीडियो में तब तक मुस्कुराते रहे हैं खैर में तब तक मुस्क्राइब तक मुस्क्राइब रहे हैं